हेलो चिल्ड्रन, आज हम English Baba चैनल पर आपके लिए लाए हैं Class6 Chapter 1 Sanskrit Shabdparichaya, जिसमें पहला पार्ट है एष है कै। एष मीन्स यह, कै क्या, यह क्या है। आपको पिक्चर में गिलास दिखाई दे रहा है जिसकी संस्कृत होती है चस्क है। गिलास की संस्कृत चस्क है। एष है चस्क है, यह गिलास है। किम क्या, एष है यह बृहद, क्या यह बड़ा है? न नहीं, एष है लघु, यह छोटा है। जैसे हम इंग्लिश में दिस दैट का प्रयोग करते हैं, वैसे ही संस्कृत में एष है यह दिस के लिए प्रयोग होता है। पास की वस्तु के लिए एष है और दूर की वस्तु के लिए स। अब दूसरी पिक्चर है, दूर बनी हुई है, इसमें दैट यानी कि स क वह क्या है। सह सोचिका है, सोचिका होता है दर्जी, जो आपको पिक्चर में दिखाई दे रहा है, तो वह दर्जी है। सोचिका है किम करोति, दर्जी क्या करता है? आपको मालूम है बच्चों दर्जी क्या करता है? कपड़े सिलता है। किम स खेलती, क्या वह खेलता है? नहीं, वो खेलता नहीं है, वो हमारे कपड़े सिलता है। न नहीं, स वस्त्रम सीवयति, वह हमारे कपड़े सिलता है। फिर दो वस्तुओं के लिए, जैसे हम दिस को दीज में कन्वर्ट करते हैं, इसमें दो वस्तुओं के लिए आएगा एतौ कौ, ये क्या हैं? एतौ शुनकौ स्त, ये दो कुत्ते हैं। किम एतौ गरजते, क्या ये गरजते हैं? आपने कभी सुना है कुत्तों को गरजते हुए? बादल गरजते हैं और कुछ गरजता है, जंगली जानवर गरजते हैं, कुत्ते तो भौंकते हैं। न नहीं, एतौ उच्चै बुकते, ये ऊंची आवाज में भौंकते हैं। फिर दूर की वस्तु के लिए, दो वस्तु के लिए क्या आएगा? तौ कौ, वे क्या हैं? तौ बलिवर्दौ स्त, वे बैल हैं। बलिवर्दौ दो बैल हैं। किम तौ धावते, क्या वे दौड़ते हैं? क्या आपको पिक्चर में बैल दौड़ते हुए दिखाई दे रहे हैं? नहीं, ये खेत की जुताई कर रहे हैं। न नहीं, तौ क्षेत्रम करस्ते, वे खेत को जोतते हैं। नेक्स्ट पैराग्राफ, एते के, बहुत सारी चीजें हैं तो एते, एते के ये क्या हैं? एते स्यूतः सन्ति, ये बैग हैं। किम एते हरितवर्णा, हरितवर्णा हरे रंग के, तो क्या आपको जो पिक्चर में बैग दिखाई दे रहे हैं हरे रंग के हैं? नहीं। क्या ये हरे रंग के हैं? नहीं। एते नील वर्णाः सन्ति, ये नीले रंग के हैं।
ते के वे कौन हैं? ते वृद्धा संति आपको दिखाई दे रहे हैं पिक्चर में, दो बुजुर्ग हैं तो वे बुजुर्ग हैं। किम ते गायंती, क्या कर रहे हैं वो? स्माइल कर रहे हैं। तो क्या वे गा रहे हैं? नहीं, ते हसंती, वे हंस रहे हैं। ये नीचे कुछ शब्दार्थ दिए गए हैं, इन्हें याद करना बच्चों, जिससे आपको चैप्टर का हिंदी अनुवाद बड़ा इजी हो जाएगा। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में इस लेसन की एक्सरसाइज के साथ। बाय बच्चों।